अगर आप UPI payment का इस्तेमाल करते हैं, अगर आप Google पे इस्तेमाल करते हैं, फोन पे करते हैं, या फिर Paytm का इस्तेमाल करते हैं, तो आपके लिए बड़ी अहम जानकारी है, और इस खबर को जरा ध्यान से सुनें, और साथ महीं इस खबर को शेर भी करें, ताकि जो भी उपभ पहुंच पाए, मैं आपको बता दूँ कि अगर आप Google पे बगरा यूज करते हैं, तो आप अगर एक एपरल से जाने की लगबग दो दिन के बाद, अगर आप Google पे यूज करेंगे, यूपे पे पेमेंट यूज करेंगे, फोन पे, पेटियम यूज करेंगे, तो दो हजार पे की अगर आप जादा transaction करते हैं, या पिर दो हजार की या पर उससे जादा, अगर आप transaction करते हैं, तो आप पर जो है एक पॉइंट एक फीसीदी जाने की, एक पॉइंट एक परसंट आपको जो है वो चार्ज भी पे करना पड़ेगा, सार्पे में आपको यह बता दूँ या merchant pay करेगा पर जो directions दी गई है वो इस दुकानदार के लिए दी गई है तमाम जितने भी गरहक होंगे जो गरहक समान खरीतने जाएंगे अगर वो 2000 से ज़ादा का समान खरीते हैं कोई भी बड़ी 2000 से उपर transaction करते हैं तो 1.1 फीसिदी जो charge लगेगा वो merchant को लगेगा पर हम लोग कहीं बार देखते हैं कि अगर आप कोई form ही बरने के लिए जाते हैं या फिर आप कोई recharge कहीं बार जो है किसी भी डिश का आप recharge करवाने के लिए जाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि आप लोग जो हैं 10-20 उरपे उनको साधा देते हैं और वो customer से मांगते हैं, demand करते हैं कि हमारे ये charges कटेंगे पर यहाँ पर देखने वाला ये है कि अगर आप UPA payment के जरीए अगर आप 2000 से उपर transaction करेंगे तो वो जो charges हैं, वो साबतोर पर direction दी गई है कि merchant, जाने कि जो दुकान दार रहेगा उसे pay करने हैं, ना कि customer को pay करने हैं और सबसे बड़ी बात मैं आपको ये बता दूँ कि मंगलबार को एक report में कहा गया है कि एक April से UPI lane देन महंगा होने वाला है इसमें NPCI circular का हवाला देते हुए बताया गया है कि UPI के जरीए 2000 पे से ज़ादा के transaction पर 1.1 फीसे दी prepaid payment instrument यानि की PPI लगाने की सिवारिश की गई है जाने कि अब PPI जो है, वो आपकी जितनी भी UPI, Google Pay या इरपेटियम payment कोई भी होगी, उसमें आपको जो है ये PPI लगाने की सिवारिश की गई है और इस मसले में, इस मामले में National Payment Corporation of India जाने की NPCI ने अपना रुक जो है वो साफ कर दिया है, जिससे आपसे यहाँ पर लग रहा है ये दुकानदार कहता है कि कोई बात आप समान खरीदो, जो 1.1 फीसिदी होगा, वो मैं पे कर दूँगा और यहाँ पर अगर आप 2000 से उपर की अगर transaction करेंगे जाने कि अगर आप 2000 पर की transaction करते हैं, लगबग 22 उर्पे जो है, 20-22 उर्पे जो है वो आपको extra pay करने होंगे, जो की extra pay इसलिए करने है, क्योंकि आप नई directions के मताबिए capital के बाद जो भी shopping 2000 से उपर करेंगे, उसके लिए साब तोर पर यहाँ पर कहे दिया गया है जो पे करना होगा, और दो दिन के बाद, यानि कि एक एपरिल को 2023 से नया वितवर्ष, जाने कि new financial year जो है, वो शुरू होने जा रहा है और इसकी शुरुबात के साथ ही UPI से लें दिन, UPI transaction भी महिंगा होने वाला है, मंगलबार को जारी report में कहा गया है कि National Payment Corporation of India, जाने कि NPCI ने 2000 रुपए से अधिके merchant payment पर PPI चार्ड लगाने की शिवारिश की है अब यहाँ पर आप देखें कि merchant payment की बात की गई है, जाने कि जो दुकान डर जो है, उसको जो है, वो PPI चार्ड जो है, वो उसको लगेगा था कि NPCI ने Prepaid Payment United यानि की PPI लगाने की तयारी की है, यह चार्ड 0.5 से लेकर 1.1 फीसिदी लगाये जाने की सिफारिश की गई है, सर्कलर में UPI के जरीए 2000 रुपे से जादा के transaction पर 1.1 फीसिदी Prepaid payment जो है, वो आपको PPI लगाने का सुजाब दिये जाने का जिकर किया गया जो merchant transaction जाने की वेपारियों को PPI मेंट करने पर देय होगा, अब यहांपर साफ तोर पर कहा दिया की वेपारी जो मर्चंट होगा, उसी को यह payment पेकरनी है, और अब यहां पर मैंब आपको साफ तोर पर कहा दूँ कि यह जो बताया गया है, इससमे सब साफ तोर पर कहा गया है कि मर्चंट जो होगा जो दुकानदार होगा वह इस चीज़ का बुक्तान करेगा पर हम लोग कई बार देखते हैं कि इसके ओपर जो है ज्यादा तर कस्टमर्स को भी कहीं बार जो है वह अपनी जेब डिली करने पड़ती है जो कस्टमर्स अमान लेने के लिए जाते हैं उ तो तमाम कही बार ऐसा देखने को मिलता है पर यहां पर साफ तो पर जो है वो मर्चंट को जाने कि दुकानदार को कहा गया कि 2000 से उपर अगर आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो उसमें जो है वो आपको 1.1 फीसिदी जो है वो लगवग 20-22 रुपे 2000 पे के पीछे जो है वो द दुकानदार को बुक्तान करना होगा पर अप देखने वाली ये बात होगी कि क्या एक एपिरल के बाद आप कहीं भी गूगल पे बगारा इस्सेमाल करते हैं, उनके तक ये खबर पहुंच सके और ये जानकारी जो है, वो तमाम उन्हें यूजर सक पहुंच पर गे और फिलाल देखते रहे हैं आप नई अपडेट के लिए अनिये जसल टीवी, जैन जै बारत, जै जम्मू